Welcome to the chapter 10th of sorry part 10th of chapter 1. ये हमारे चैप्टर 1 का पार्ट 10th है। इस पिछले पार्ट में हमने evaporation और difference between evaporation and vaporization किया था, ठीक है। इस पार्ट में हम करेंगे फैक्टर अफेक्टिंग द evaporation. वो फैक्टर किस तरीके से उसको अफेक्ट करेंगे evaporation को और उसका रीज़न क्या है, और डेली लाइफ में आप कौन-कौन से फिनोमिना हैं जो इससे कोरिलेट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। लेट्स सी। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने दिया है फैक्टर अफेक्टिंग, तो there are mainly four factors which affect the evaporation mostly. सबसे पहले आता है इसमें Surface area, दूसरे नंबर पर आता है इसमें temperature, तीसरे पे humidity और चौथे पे wind speed. These are the four factors which affect the evaporation mostly, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम बात करेंगे Surface area कि Surface area evaporation को किस तरीके से अफेक्ट करता है। तो Surface area क्या होता है, जैसे कोई भी चीज़ है वो कितनी चौड़ी है कितनी लंबी है, वो उसका सरफेस हो गया। सरफेस पता है ना, you are have seen this term in the mathematics. Mathematics में आपने सरफेस पढ़ा है ना, जो एक सतह होती है उसको हम सरफेस बोलते हैं। तो जैसे जैसे Surface area बढ़ता है रेट ऑफ evaporation भी बढ़ता है, या आप कह सकते हो evaporation भी बढ़ जाता है, ठीक है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि भाई जब Surface area बढ़ता है तो जो पार्टिकल्स होते हैं सरफेस पर वो भी बढ़ जाते हैं। तो जितने पार्टिकल सरफेस पर होंगे वो सभी क्या कर देते हैं, लिक्विड स्टेट को छोड़कर गैस में बदल जाते हैं एक साथ। तो पहले Surface area कम था तो कम पार्टिकल जा रहे थे, लेकिन अब Surface area बढ़ने के बाद ज़्यादा क्या हो गए, पार्टिकल्स हो गए। तो अब ज़्यादा पार्टिकल्स एक साथ किस में बदल रहे हैं, वेपर्स में बदल रहे हैं। इसीलिए सरफेस बढ़ाने पर, Surface area बढ़ाने पर रेट ऑफ evaporation बढ़ जाता है। दूसरा इसका रीज़न ये भी है कि भाई जो evaporation है वो सरफेस फिनोमिना है। तो जैसे जैसे हम Surface area बढ़ाएंगे तो number of particle at the surface will increase, so that number of particles, a very large number of particle will leave the surface simultaneously. That's why surface area increases on increasing the surface area. For example, आप अपने घर में आपने कपड़े धोए, उनको इकट्ठा करके रख दो तो वो नहीं सूखते, लेकिन जब आप उनको फैला देते हो रस्सी के ऊपर या किसी सरफेस के ऊपर तो वो जल्दी से सूख जाते हैं। तो क्यों सूख जाते हैं? क्योंकि उसमें आपने Surface area बढ़ा दिया और पानी जल्दी जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा कपड़ों, गीले कपड़ों में से, ठीक है।
आया समझ में कि भाई जब कपड़े को हमने इकट्ठा करके रख दिया तो वो सूखते नहीं है, लेकिन जब हम उसको फैला देते हैं, स्प्रेड कर देते हैं, तो वो जल्दी से सूख जाता है। क्यों सूख जाता है? क्योंकि उसका Surface area बढ़ गया। अब Surface area बढ़ गया तो क्या हो जाएगा, रेट ऑफ evaporation भी बढ़ जाएगा। ठीक है, एक और इसका उदाहरण ये है कि जब आप चाय पीते हो तो अगर आप चाय, क्या होता है, चाय का कप हो गया और कप जिस प्लेट में रखा वो प्लेट हो गई, तो अगर आप कप से पीते हो गर्म चाय को तो आपसे नहीं पी जाती, वो गर्म रहती है काफ़ी देर तक। लेकिन अगर आप उसी चाय को एक प्लेट के अंदर, सॉसर के अंदर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वो जल्दी से ठंडी हो जाती है और आप उससे जल्दी से पी सकते हैं। ऐसा क्यों हो जाता है? Because, uh, the surface area of saucer is greater than that of cup. Cup के Surface area से सॉसर का Surface area ज़्यादा है, प्लेट का Surface area ज़्यादा हो गया, इसलिए रे-, वहाँ पर रेट ऑफ evaporation बढ़ जाएगा एंड evaporation causes cooling, इसलिए चाय जल्दी ठंडी हो जाएगी और आप उसको जल्दी से पी सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट में इस तरीके के चार पांच क्वेश्चंस हैं, उनको मैं एक्सप्लेन करूंगा और उनके आंसर आपको खुद ही लिखने हैं इन योर लैंग्वेज। ठीक है, आया समझ में इफेक्ट ऑफ Surface area. अब हम दूसरे फैक्टर की बात करेंगे, that is effect of temperature. तो temperature में अगर हम बात करते हैं, क्या होता है temperature, temperature बढ़ाने पर जो रेट ऑफ evaporation है वो भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। जैसे आप देखेंगे गर्मी के टाइम में अगर कहीं पर पानी भरा हुआ रहता है तो वो जल्दी सूख जाता है, लेकिन सर्दियों के टाइम में या बरसात के टाइम में पानी काफ़ी दिनों तक भरा रहता है लेकिन वो सूखता नहीं है। इसका रीज़न क्या है कि गर्मियों में temperature ज़्यादा होता है और रेट ऑफ evaporation ज़्यादा होता है, इसलिए कहीं पर भी भरा हुआ पानी गड्ढे में जल्दी सूख जाता है। ठीक है, इसका रीज़न क्या है कि temperature बढ़ाने पर हमने आपको बताया था कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो temperature के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो अब क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। On increasing the temperature the kinetic energy of the liquid particle will increase and a large number of particle will escape from the surface readily, क्योंकि जो सरफेस के पार्टिकल अब जल्दी से क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे सरफेस से और वो वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसीलिए temperature बढ़ाने पर रेट ऑफ evaporation क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। जैसे अगर हम बात करें कपड़ों की, अगर आप सर्दियों में कपड़े धोते हो और उसको सुखाते हो तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि सर्दियों में temperature कम होता है, लेकिन गर्मियों में temperature ज़्यादा होने की वजह से कपड़े जो हैं वो जल्दी सूख जाते हैं। ठीक है, आया समझ में किस तरीके से ये प्रोसेस हो रही है कि भाई ये रीजन भी आपको पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। आपसे पूछा जाएगा कि on increasing the temperature rate of evaporation increases, why? तो आप बताएंगे on increasing the, on increasing the temperature the kinetic energy of the particle increases and they will leave the surface readily, that's why rate of evaporation increases on increasing the temperature. ठीक है, आया समझ में कि temperature बढ़ाने पर रेट ऑफ evaporation कैसे बढ़ जाता है। उसी तरीके से surface area का क्वेश्चन पूछा जाएगा कि on increasing the surface area rate of evaporation increases, तो you have to give the reason कि surface area बढ़ाने पर number of particle at the surface will increase and a large number of particle will leave the surface simultaneously. ठीक है, आगे समझ में। Now we will talk about the humidity. Humidity का इफेक्ट पढ़ने से पहले आपको humidity क्या होती है ये पता होना चाहिए। तो humidity क्या होती है? Humidity is the amount of water vapours present in the water, sorry in the air. Air के अंदर वाटर वेपर्स जितनी प्रेजेंट होती है वो humidity होती है। अगर, अ, वाटर वेपर्स ज़्यादा प्रेजेंट है तो हम बोलेंगे humidity is very high, और अगर वाटर वेपर्स एयर के अंदर कम है तो we will say that humidity is very low. तो रेनी सीजन और सर्दियों में जो humidity होती है वो ज़्यादा होती है क्योंकि वेपर्स ज़्यादा होते हैं, और गर्मियों के टाइम पे humidity कम होती है। ठीक है, तो रेट ऑफ, जैसे जैसे humidity बढ़ती है रेट ऑफ evaporation भी क्या हो जाता है, घट जाता है। तो humidity is inversely proportional to the rate of evaporation. अभी तक आपने देखा दोनों में दोनों चीज़ बढ़ रही थी तो रेट ऑफ evaporation भी बढ़ रहा था, लेकिन humidity थोड़ा अलग हो गया, humidity में उल्टा हो गया। जैसे जैसे humidity बढ़ती है रेट ऑफ evaporation भी क्या होता है, घट जाता है। ठीक है, इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि जो एयर होती है वो एक मैक्सिमम वेपर्स को ही होल्ड कर सकती है। तो जब humidity हाई होती है तो एयर्स के अंदर पहले से ही वेपर्स बहुत हाई है, तो there will be no space for the vapours coming from the evaporation. That's why rate of evaporation decreases on increasing the humidity. ठीक है, आप बताएंगे humidity बढ़ाने पर रेट ऑफ evaporation घट जाता है क्योंकि हाई humidity का मतलब ये होता है कि एयर के अंदर जो वेपर्स हैं वो पहले से ही बहुत ज़्यादा हैं, तो evaporation से आने वाले वेपर्स को वहाँ पर जगह नहीं मिलेगी, इसलिए रेट ऑफ evaporation क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा अगर आज बरसात हुई है और कल आप कपड़े सुखाते हो तो कपड़े जो है सूखने में ज़्यादा टाइम लेते हैं। ठीक है, आए समझ में क्यों लेते हैं आप बता सकते हो अब कि बरसात से अगले दिन अगर हम धूप में कपड़े सुखाते हैं तो वो कपड़े सूखने में ज़्यादा टाइम क्यों लेते हैं, क्योंकि humidity ज़्यादा हो जाती है, एयर में ह्यूमस ज़्यादा हो गई, मतलब वाटर वेपर्स पहले से ही ज़्यादा हैं, तो there will be no space for the vapours coming from the evaporation. That's why rate, rate of evaporation decreases on increasing the humidity. आया समझ में? नेक्स्ट हम बात करेंगे किसकी, That is the last factor, wind speed. Wind speed की बात करेंगे। Wind speed में क्या होता है, अगर हम, अगर जिस वेसल के अंदर हमें, अ, रेट ऑफ evaporation देख रहे हैं उसके चारों तरफ जो विंड है अगर हम उसकी स्पीड बढ़ा दें तो क्या होगा? तो आप लिखेंगे on increasing the wind speed the rate of evaporation increases. General सी बात तो ये है कि जो wind speed बढ़ जाती है तो रेट ऑफ evaporation भी क्या होता है, बढ़ जाता है। ऐसा क्यों होता है? रेट ऑफ evaporation इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि जो wind speed बढ़ाते हैं तो जब wind speed बढ़ जाती है तो जो एयर है या विंड है वो भी अपने साथ एयर में प्रेजेंट वेपर्स को अपने साथ ले जाती है और evaporation से जो वेपर्स आते हैं उनके लिए जगह खाली हो जाती है एयर के अंदर। That's why on increasing the wind speed rate of evaporation increases because the the wind will make a space for the vapours coming from the evaporation by displacing the vapours in the air already. जो एयर के अंदर पहले से ही वेपर्स होती है ना, तो wind speed बढ़ा देंगे, वो विंड उसको अपने साथ लेकर चली जाएगी और evaporation से आने वाले वेपर्स को क्या मिल जाएगी, जगह मिल जाएगी एयर में। तो इसलिए क्या होगा, evaporation बढ़ जाएगा। आपने देखा होगा कि जो क्लॉथ्स हैं वो जिस दिन हवा तेज़ चलती है उस दिन कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। क्यों सूख जाते हैं? क्योंकि जो वेपर्स है उसको तो वो अपने साथ ले जाती है और evaporation से आने वाली वेपर्स को जगह मिल जाती है। दूसरा, आपने ये भी देखा होगा अगर हम गर्म चाय को चलते हुए पंखे के नीचे रख देते हैं तो वो जल्दी ठंडी हो जाती है क्योंकि wind speed बढ़ जाती है, रेट ऑफ evaporation बढ़ जाता है एंड evaporation कॉजेज कूलिंग। ठीक है, आया समझ में? अब हम एक क्वेश्चन करेंगे यहाँ पर। ये क्वेश्चन आपको फेयर में भी करना है। ये क्वेश्चन क्या कहता है कि अगर आप अपने नाखून पर या पाल्म के ऊपर एसीटोन लगा लेते हो तो you feel cold, why? आपको ठंडा क्यों फील होता है या फील क्या फील होता है? जो एसीटोन है वो नेल पॉलिश रिमूवर सब्सटेंस होता है। ठीक है, तो we feel, we feel cold on our palm. जब हम अपनी हथेली पर एसीटोन लगाते हैं तो हमें कूल फील होता है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि जो एसीटोन के पार्टिकल्स हैं वो हमारे पाल्म से या सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इवेपोरेट हो जाते हैं and evaporation causes cooling, that's why we feel cool. आगे समझ में आया? समझ में क्या होता है? अगर हम एसीटोन अपने पाल्म पर लगाएँगे तो हमें क्या फील होगा? कूल फील होगा, क्योंकि जो एसीटोन के पार्टिकल्स हैं वो इवेपोरेट होने के लिए हमारे हैंड से और सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब कर लेते हैं और evaporation causes cooling, that's why we feel cool. तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। जो नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट पार्ट होगा इस चैप्टर का, उसमें हम कुछ जो पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे और इंटेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, एंड एक्सरसाइज भी डिस्कस कर सकते हैं अगर टाइम रहा तो, otherwise there will be two more parts of this chapter. ठीक है, आज के लिए सिर्फ इतना ही।
बाकी हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अभी तक जिसने नहीं किया है, वो अभी से करने लग जाइए, क्योंकि ये चैप्टर कंप्लीट होने वाला है then you will get the assignments ठीक है? और इस वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो, शेयर करो, और जो बच्चे अभी तक नहीं पढ़ रहे उनको भी बोलो कि वो पढ़ लें। अपने घर पर रहिए, सेफ रहिए। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.